अब साइबा का लेटर उड़ा देगा अंगद के होश अनी वाले अपसूड में जहां पर अंगदो साइबा लगलग कमरे में रहते नज़राएंगे ना साइबा को नीद आएगी ना ही अंगद को उसकी भी निंद उड़ जाती है दोनों ही यहाँ पर एक दूसरे से बात कर होते हैं दोनों ही दिलों से उनके इमोशनली हो कनेक्टों कर बात कर रहे होते हैं अंगद और साइबा इसी तरह से बात कर रहे होते हैं कि दोनों की एक आमनी सामने बेटे हो तोनों का अपनी इमोशन अच्छे से समझ आ रहे होते हैं और साइबा को पता होता है कि अंगद तो देखने को मिलने वाला है साथ में ही अंगत के लिए उसने लव लेटर भी रखा था और उसके लिए जो उसने तोफ़ा दिया था साइबा को उसे ही वो अब उसके लिए वापस लेटर और एक तोफ़े के साथ उसके यहां पर अपने पास रखी होती है लेकिन उसे लग रहा होता है कि जब वो सबसब साबित कर देगी तब ही वो अंगत को देगी झाल झाल झाल